हेलो डियर इस्टेट वेल्कम बैट टुमाई टू चैनल इसके प्रिएस हमने देखा था कि एक्सराइज 1.4 का क्वेश्चन आफ 6 तक कैसे सॉल करते हैं आज को देखना हमें यह चीज आने चाहिए या तो वह अल्टर्नेट होगा या तो इंटिरियर होगा या तो फिर करस्पॉंडिंग होगा और आपने कैसी कहा है पहले कैसे में बेपिटी तो यही चीज़े अपलाई होंगी इसके लिए अधर चीज़े अपलाई नहीं होती है और क्या दिया है एर पीफ है पीफ इस टू टाइमस अव डीपी मतलब पीफ ही टू टाइमस अव डीपी मिस वोट जो पीफ है वो डीप का डबल है एंड क्या पुछा डी एक्टिविटी नहीं है तो पहले मैं आपको टीज करूंगा कि इस क्वेशन को सॉल कैसे करते हैं कि यहां पर जो डाइगराम बना हुआ इस डाइगराम को मैं यहां पर आपको समझाने के लिए ड्रो करता हूं तो यहां पर आपका क्या है पी क्यू पैललर टू डी और यहां पर पॉइंट दिया है आपको एक एफ आपके क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एरिया और पी यह कोडिलेटर find out करना है तो हम लोग क्या कर सकते हैं अभी जो आपका पूरा एरिया है FDE पूरा ट्रेंगल है अगर इस ट्रेंगल के पार्ट में से ये ट्रेंगल का पार्ट में निकाल दू निकाल सब्त्रेक कर दो पूरे एरिया में से मिस अगर मैं एक पी क्यू को सब्त्रेक कर दा हूं तो क्या बचे को कॉडिलेटरल बचे को हमें क्या करना है कॉडि लेटरल D P Q E find out करना है, तो मैंने आपको क्या बोला, कि जो पूरा एरिया है, मतलब area of triangle F D E, F D E में से, मैं क्या कर रहा हूँ, area of triangle F P Q को subtract कर दूँ, तो हमें ये मिल जाएगा, ये में जाएग, बट सर, problem क्या है, कि ये हमें दिया है, F P Q हमें क्या हुआ है, already दिया हुआ है, तो हमें क्या निकानना पड़ेगा, F D E, क्या निकानना पड़ेगा, F D E, F D E कैसे निकले है, इस question क्या सोल करना है, already मैंने explain कि अभी हम लोग ये activity फिल करेंगे, तो यहाँ पे हमें क्या दिया है, area of triangle F Q P, F Q P equals to 20 square minute, square minute divide because यहाँ पे area है, अभी आपको क्या दिया, PF equal to 2 times dp, जो का PF ये क्या 2 times of dp है, तो हम अजियों कर रहे है कि जो मेरा dp का value है, ये मेरा क्या x है, अगर ये x है, ये 2 times है, मतलब PF equal to 2 times dp, तो PF equal to 2 into dp का x है, तो ये क्या 2x हो तो यहाँ आप देगे, मैंने लिखा, PF equal to 2x, आपको question दिया, आपको question दिया, आपको यहाँ पर क्या दिया, तो df है, मैंसे ये पूरा length हो किस से बना हुआ है, dp plus pf, pf हमको क्या मिला है, अभी 2x मिला, तो ये x plus x क्या हो जाएगा, x plus 2x क्या हो जाएगा, 3x, तो यहाँ dp+, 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 तो यहाँ पर यह क्या pf है, क्यों pf जाएगा, because यहाँ पर df बोला है, तो df यह पूरा है, df क्या, pf, dp plus pf से बना है, तो यहाँ पर कहाएगा pf, dp का वालू x है और यह कहाए, 2x है, तो x plus 2x क्या होजेगा 3x, अगर x into 2x होता, तो क्या हता होता है, अच् d e big one and f p q sort one sort one का हमको area दिया है big one का निकान लेगा है तो पहले हमें ये दोनों में properties के वो सो करने पड़ेगे दो triangle को हम लोगा similar proof करेंगे इसको f d e जो बड़ा triangle है और f p q जो small triangle तो यहाँ पर f d e का corresponding angle क्या हो f p q होगा क्योंकि ऐसा क्यों तो यहाँ पर corresponding angle तो f d e यह angle corresponding angle क्यों होगा f p q यह वाला तो यहाँ पर कहेगा f d e आपको दिया और यहाँ पर कहेगा f p q angle f p q और आपको already यहाँ mention क्यों corresponding angle तो ज्यादा problem नहीं आपको ज्यादा नहीं सोचना है इसका बस क्रस्पंडिन रूपने यहाँ पर पूछा तो यहाँ पर क्या है F E D F E D यह वाला है तो इसका क्रस्पंडिन रिखना है F Q P अब आपको बोलो स्थर मैं P Q F लिखना चाहता हूँ चलेगा वो भी चलेगा लेकिन यहाँ पर F Q D दिया है तो आप इसी ओरन में जाओ F Q P तो यहाँ पर क्या है एंगल F Q P अब यहाँ पर दो प्रोपर्टी मिल गए तो मतलो यह दो ट्रेंगल क्यों होंगे सिमलर होंगे वाई एंगल एंगल टेस्ट अगर दो ट्रेंगल सिमलर हैं तो उनका एरियास क्या होता है एरियास का जो रेशो होता है उसके साइड के स्क्वाइर के एकवल होता है तो यहाँ पर दोनों ट्रेंगल का एरियास ले लिया 3x square किसका value है 3x किसका value DF का तो यहाँ पर कहा है कि अगर हम लोग DF लेते हैं यह दो term तो यहाँ पर हमें कहा लेना पड़ेगा PF तो PF हमको 2 दिया है और वो गिता दिया 3 दिया तो यहाँ पर कहाएगा FD square FD को हमने यहाँ पर कहा लिखा है DF तो यहां पर अपर दो डीयव घुब लिखot यह तो यह दोनौ तो यहां पर играईगा P F का स्क्वर आएगा और D X को दिए underground, और वह स्काव तो इसका भल्या भी दखिया , यहां पर मैं ए स्प्रेंड करताहु की ऑफ पर यह और दिद्ध कैसे स्कुएरई और हैं तो तो ध्री ऑफ के इसकोई नाAss respectively और यह द्धिचल यहाँ पर हैं तो यह डिवीजन में तो इसको यहाँ पर लेङे तो यह क्यों होगा multiply में होगा अभी fpq fpq को value हम लोग को area of दिया हुआ है fpq मतलब इसी की बात कर रहे है fpq इसकी बात कर रहे है आपको क्या दिया है pqf और fpq मतलब यह semi area 20 square unit q square unit because यह के area तो इसका value क्या हम है 20 अब इसको हम लोग 4 से divide करेंगे तो 4 फाइजा तो 9 फाइजा किता होगा 45 तो यहाँ पर हमें मिला fde का area हमें कहाँ निकालना है dpqe तो dpqe निकालना है तो मैंने क्या बता था पूरे areas में से fde में से आपको subtract करना है fpq तो इसको subtract किये गए अब यहाँ में कितना मिला है 45 और यहाँ में कितना दिया है 20 अब 25 में 20 subtract करने तो कितना मिलेगा 25 area तो इसके लिए आपको कहाँ निकला पड़ेगा sq मतलब स्क्वाइर unit तो यहाँ पर यह क्योंगा आपका final answer हो गया जो कि similarity चैप्टर का है अभी यहाँ मैंने तेंद का आपको चैप्टर नब फर्स खतम कर दिया है अगर आपको किसी और चैप्टर में doubt है तो आपको कमेंट में में मेंशन करेंगे तो मैं उसके ओपर वीडियो बना दूँगा अभी जो हम दो क्या स्टाट करें। मैं स्टार्ट करने वाला हूं जो एफड já чैसी science की बेचे जो 11 science की बेचे उसके कुछ वीडियो साने वाले हैं ठोड़े में दिनों बात जो 12 science के इनके भी वीडियो नेच्ट मन से स्टाट होंगे not this month 12 के स्टाड़ अभी फिलाल 11 साइंस के विडियो यहाँ पे आपको अपलोड़ेट फॉर्म मिलें थैंक्स फॉर यूर सपोर्ट थैंक्स फॉर वच्ट